अगर आप जी जान से बहुत मेहनत करके और इतना सुंदर cake बनाते हैं, फिर भी कस्टमर आपको बोलते हैं कि आपका cake अच्छा नहीं था, तो आप बताइए आपको कैसा लगेगा। हाय फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और ये मेरा चॉकलेट फ्लेवर का half kg का cake है। इसके लिए मैं 120 ग्राम premix ली हूँ, लेकिन अगर आपको half kg बनाना है तो आप 100 ग्राम ही लीजिए, क्योंकि उससे half kg तैयार हो जाएगा। ये cake मेरा रिलेटिव में जा रहा था, इसके लिए मैं थोड़ा ज़्यादा देना चाह रही थी, इसके लिए मैं थोड़ा एक्स्ट्रा ली हूँ, लेकिन आप लोग 100 ग्राम ही लें। और मैं इसमें 250 ग्राम ही whipping cream ली थी, लेकिन आप लोग है ना 200 ग्राम में ही बनाएंगे ना तो आपका half kg तैयार हो जाएगा। लेकिन जो मैं इसमें फ्लावर्स बनाई थी ना वो थोड़ा हाइट में मुझे चाहिए था, इसके लिए एक्स्ट्रा क्रीम मैं व्हिप करी हूँ। और इसमें मुझे 100 ग्राम dark compound लगा था और मैं थोड़ा सा चोको चिप्स डाली थी टेस्ट के हिसाब से कि थोड़ा और भी इन्हेंस हो जाए। और मैंने बेस को 3 लेयर में कट किया था और उसको तीनों को मैं पहले अच्छे से सोकिंग करी हूँ, फिर व्हिप क्रीम में मैं घास ऐड कर करके कर रही हूँ क्योंकि चॉकलेट फ्लेवर में चाहिए था, लेकिन मुझे ऊपर बेस में बिल्कुल भी चॉकलेट नहीं डालना था, तो मैं है ना सारा चॉकलेट बीच में ही लेयरिंग में ही कर दी हूँ। लेकिन अगर आप लोगों को कभी ऊपर रहे कवर करना रहे तो आप लोग अंदर चॉकलेट थोड़ा कम डालें, क्योंकि आप 100 ग्राम से ज़्यादा चॉकलेट लेंगे तो आपका वेट ज़्यादा बढ़ जाएगा, आपको महंगा भी पड़ जाएगा। और ये cake का मैं 300 चार्ज करी हूँ। और जिस लड़की का बर्थडे है वो सच में बहुत ही क्यूट है, उसके लिए cake बनाना था तो मैं सोची कि कुछ अच्छा बनाऊं कि वो बच्ची भी खुश हो जाए। इसके लिए मैं अपने हिसाब से बना रही हूँ। वैसे मैं थोड़ा और अलग डिज़ाइन बनाना चाह रही थी, लेकिन हमारे एरिया में फ्राइडे के दिन दुकान बंद रहती है सारी। मुझे ग्लोसी प्रिंट्स निकलवाना था एक प्रिंसेस का और उस हिसाब से बनाना था, लेकिन मैं बहुत अपने नियर बाय मार्केट में गई और बहुत ढूंढी, मुझे शॉप खुला हुआ ही नहीं मिला। इसके लिए मुझे डिज़ाइन चेंज करना पड़ा। और ये जो आप लोग ऊपर देख रहे हैं ना, मैं इसमें स्ट्रॉबेरी का इमल्शन डाली हूँ क्योंकि मैं पिंक कलर फिर बना दी। मैं बोली गर्ल्स का बर्थडे है तो पिंक कलर ज़्यादा अच्छा लगेगा, और उन लोग की तरफ से कोई डिमांड नहीं थी, वो बोले थे कि अपने हिसाब से अच्छा बना कर दे देना, क्योंकि जो ऑर्डर दिए हैं वो मेरी सिस्टर लगते हैं, वो अपनी भतीजी के लिए बनवाए हैं। तो उधर से तो कोई ही डिमांड नहीं थी, लेकिन मैं सोची कि भले वो लोग नहीं बोले हैं लेकिन मैं बहुत ही सुंदर बना कर दूं। और मुझे अभी फीडबैक नहीं मिला है क्योंकि अभी उन तक का cake पहुंचा ही नहीं है, उससे पहले ही मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ। हाँ, मैं नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बताऊँगी कि उनको cake कैसा लगा। और ये मैं अपने cake की फ़ाइनल आइसिंग कर रही हूँ, और आप भी ऐसे ही अपने cake की फ़ाइनल आइसिंग करें जब तक अच्छे से हो ना, जब तक आप लोग फिनिशिंग करते ही रहिए। और फ्रेश क्रीम से करेंगे तो जल्दी फिनिशिंग हो जाएगा। अगर आप अपने फ्रिज में अपना क्रीम रखे रहेंगे 2-4 घंटा पहले तो उससे भी करने में आपको थोड़ी सी दिक्कत होगी, ज़्यादा नहीं होगी। हाँ, एक दिन पहले की अगर क्रीम यूज़ करेंगे तो उसमें आपको प्रॉब्लम होगी। तो आप लोग क्या करें, उसमें 1-2 ड्रॉप पानी डालें और अपने चम्मच से उसको स्मच कर दें, फिर वो अच्छा वो भी हो जाएगा। लेकिन मेरा बोलना है कि अगर आप कस्टमर को दे रहे हैं तो फ्रेश ही दें तो ज़्यादा बेस्ट है। इतना ज़्यादा क्रीम व्हिप ही ना करें क्योंकि व्हिप करने में टाइम ही कितना लगता है। बहुत ज़्यादा हुआ तो 2-4 मिनट में ही आपका क्रीम व्हिप हो, हो जाता होगा, आपको भी पता है। मेरे cake की फ़ाइनल आइसिंग हो गई है और ये डिज़ाइन तो मैं बहुत बार बना चुकी हूँ, लेकिन है ना ये थोड़ा उन लोग से अलग है।
थोड़ा मैं और हाइट में देती ना, लेकिन half kg का था, ज़्यादा हाइट में देती तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। तो आप लोग ये डिज़ाइन एक बार ज़रूर ट्राई करें। बीच में पहले है ना थोड़ा सा whipping cream ऐसे मेरी तरह आप लोग भी कर दें, इससे है ना आप देखेंगे डिज़ाइन बहुत ही उठी उठी उभरी सी लगेगी, आप लोग को बहुत ही अच्छा लगेगा। आप लोग एक बार ज़रूर मेरे बोलने से ट्राई करें। और ये नीचे देखिए, यहाँ से मैं लेफ्टी हूँ तो मुझे ये हाथ से जमता नहीं है, लेकिन मैं आप लोगों के लिए थोड़ा कोशिश करती हूँ। फिर मैं नहीं कर पा रही थी, फिर मैं वो साइड से करी, फिर मेरा हुआ, क्योंकि मुझे आप लोगों को दिखाना रहता है। तो मैं सोचती हूँ कि जो फ्लावर्स बनाऊँ मैं आप लोगों के सामने बनाऊँ, क्योंकि आप लोगों को हेल्प मिले। और मैं सारे फ्लावर्स जो बनाई हूँ एन वन नोजल से बनाई हूँ। और ये जो मोदक जैसी डिज़ाइन देख रहे हैं, इसका टेन कट स्टार नोजल नाम है। बहुत ही सुंदर इससे भी इफेक्ट पड़ता है। मैं सोची कि ये बना दूँ तो मेरे घर वाले बोले जाने दो फ्लावर से तो भी अच्छा लग रहा है। मैं बोली नहीं, ये रहता है ना उसमें तो और भी सुंदर दिखता है। नीचे मैं बॉर्डर बना दी हूँ क्योंकि मुझे cake बहुत ही सुंदर बनाना था अपने हिसाब से। मेरी सिस्टर बोली थी कि cake अच्छा ही बना कर देना। मैं बोलने वाली थी कि बहन फ़ोटो भेज दे, लेकिन है ना वो मैं बात बोली ही नहीं और फिर अपने हिसाब से बनाना पड़ गया। और जो मैं whipping cream बीच में लगा के फिर ये फ्लावर्स बनाई हूँ ना, इससे बहुत ही सुंदर दिख रहा था। आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करना। और ये मैं सिल्वर स्प्रे कर दी हूँ क्योंकि मुझे फूल थोड़ा शाइनिंग शाइनिंग सा दिखता है ना तो ज़्यादा अच्छा लगता है। मैं खुद से करती हूँ कि कस्टमर को अच्छा करके दूँ कि उनको है ना दोबारा भी आए। अगर आप अच्छा नहीं बना कर देंगे तो वो दोबारा नहीं आएंगे। और ये मैं तीन बटरफ्लाई लगा दी हूँ और हैप्पी बर्थडे का टैग लगाई हूँ। और ये फाउंटेन से मैं कट करके उस पर सिदरा लिखी हूँ और फिर थोड़ा सा स्प्रिंकल कर दी थी क्योंकि है ना स्प्रिंकल कर दो तो लुक और भी इन्हेंस हो जाता है। और आप लोग ज़रूर बताना कि मेरा ये cake सुंदर बना है कि नहीं। और अगर आप लोगों को पसंद आएगा तो please like share and subscribe ज़रूर करना। और कमेंट करना तो बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि एक कमेंट करने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है, लेकिन उससे मुझे हौसला ज़रूर मिलता है। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.